हेलो बच्चों, तो आज आप लोग को मैं पूरा MP board के एग्ज़ाम न्यू एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में पूरा एक डिटेल से जानकारी दूंगा, जो कि हमारा 2021 में होने वाला है। तो बने रहिए मेरे साथ और आपको बताऊंगा कि इस एग्ज़ाम पैटर्न में क्या क्या ऐड किया गया है और आप लोग का एग्ज़ाम किस तरह होगा। तो बने रहिए, आप लोग का टाइम ज़्यादा वेस्ट यहाँ पर मैं नहीं करूँगा, डायरेक्ट आपको बताना स्टार्ट करता हूँ। तो देखो, आप लोग का जो एग्ज़ाम होगा वो हमारा OMR sheet में होगा। अगर आपको OMR sheet नहीं पता तो चलिए आपको दिखाई देता हूँ। ये इस तरह का हमारा क्या होगा, हमारा OMR sheet होगा, जिसमें बच्चे लोगों को टिक करने के लिए दिया जाएगा। तो आपको इतनी बात समझ में आ गई। और हाँ यार, अगर आप लोग को पता नहीं होगा कि ये जो न्यू एग्ज़ाम पैटर्न है, क्या इसी तरह हमारा 9वीं, 11वीं, 12वीं या मान चलो आपको 9वीं से लेकर 12वीं तक इसी तरह होगा क्या? MP board जो न्यू निर्देश जारी किया उसमें बताया नहीं है कि आप लोगों को 9वीं या 11वीं या 12वीं में ये लागू होगा, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि आपका जो बोर्ड एग्ज़ाम है तो आपका जो 10वीं और जो 12वीं है उसमें आप लोग का ये ज़रूर देखने को मिल सकता है। ठीक है ना, आपको समझ में आ गया। तो चलिए आपको थोड़ा और डिटेल दे दे रहे हैं इसके न्यू एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। तो OMR sheet में कौन कौन से प्रश्न होंगे, हमारा इसमें बहुविकल्पी प्रश्न आपको देखने को मिलेगा, जिसमें से आपको कितने भागों में, 3 भागों में इसको बांटा गया है। तो पहला आपका जो भाग है उसको हम वस्तुनिष्ठ प्रश्न होगा, उसके बाद फिर विषय परक प्रश्न होगा, उसमें उसके बाद फिर विश्लेषणात्मक प्रश्न होंगे। तो आपको समझा दे रहे हैं कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न ऐसे होते हैं जिसमें से आपको क्या करना पड़ता था कि 5 से 3 नंबर मतलब शब्दों में लिखना पड़ता था। उसके बाद फिर आपका विषय परक, जिसमें से आप लोग को क्या होगा, इसमें आपके सब्जेक्ट से पूछा जाएगा सब्जेक्टिव टाइम में। उसके बाद फिर आपका क्या आता है, विश्लेषणात्मक प्रश्न, इसको हम कहते हैं तर्क। बहुत से जो रीजनिंग वगैरह में होता है जिसमें ट्रिकी क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं, जिसमें आपको काफ़ी ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ता है, उस तरह के इसमें प्रश्न पूछे जाएंगे। वो किसमें पूछा जाएगा, आपको आपका OMR sheet में दिया ही जाएगा। ठीक है, तो आपको समझ में इतनी बात आ गई होगी। और ये भी बता देता हूँ कि आप लोग का जो तीनों में से आपको टोटल कितने प्रश्न आएंगे, तो इसमें से आपको 50 प्रश्न आपको पूछा जाएगा आपके बोर्ड एग्जाम में। तो चलिए आगे और समझ लेते हैं थोड़ा इसके बारे में।
तो परीक्षा किस तरह होगा, तो हमारा जो मेन टॉपिक बहुत ज़्यादा है, बहुत बच्चे पूछेंगे हम लोग का एग्ज़ाम किस तरह होगा, तो चलिए इसको भी थोड़ा आपको बता देते हैं। तो परीक्षा में लिखने के लिए आपको परीक्षा एग्ज़ाम हॉल में कापियाँ तो मिलेगी, ठीक ना। आप लोग को जिस तरह अब भी कापी मिलता है उस तरह आपको तो कापी मिलेगा। उसके साथ ही आपको क्या वस्तुनिष्ठ प्रश्न कितने 30 प्रश्न पूछे जाएंगे, वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जो कि आपको आधे घंटे में हल करना होगा। फिर उसके बाद फिर क्या करना होगा, आपको OMR जो सीट है उसमें विकल्प को भी टिक करना होगा। आधे घंटे में आपको इसको आधे घंटे में इसको भी टिक करके क्या करना पड़ेगा, उसको जमा करना पड़ेगा। इतनी बात आपको समझ में आ गई। तो देखिए उसके बाद फिर क्या होगा, इसके पश्चात फिर छात्रों को क्या दिया जाएगा, उत्तर पुस्तिका दी जाएगी जिसमें आंसर शीट दिया जाएगा। उसमें क्या करना है आपको 20 प्रश्न निश्चित शब्द में हल करने के लिए पूछा जाएगा। निश्चित शब्द यानी कि आपको दे दिया जाएगा कि 30 प्रश्न में या फिर 150 शब्द में इतने प्रश्न को लिखिए, मतलब इतने शब्द में आपको लिखना है। ये थोड़ा और डिटेल से इसकी जानकारी ले लेते हैं। तो निर्देश किसने जारी किए हैं जान लेते हैं। तो आपका जो निर्देश है माध्यमिक शिक्षा मंडल के कौन है अध्यक्ष है, राधेश्याम जुलनिया ने। जो राधेश्याम जुलनिया है वह जो माध्यमिक शिक्षा मंडल के क्या है अध्यक्ष हैं, उन्होंने इस निर्देश को जारी किया। अगर आपको नहीं पता तो चलिए उनको भी आपको दिखा देते हैं, हमारे राधेश्याम जुलनिया। तो चलिए आपको बताते हैं कि उन्होंने निर्देश को क्यों जारी किया है। तो उन्होंने निर्देश को इसलिए जारी किया है ताकि आपका जो परीक्षा का जो रिजल्ट हो वो जल्दी आ सके, क्योंकि कोविड-19 के चक्कर में ये इतनी जल्दी पॉसिबल नहीं है। इसलिए उन्होंने सोचा है कि हमारा इस तरह के New Exam pattern बनाया जाएगा जिससे आप लोगों का जो रिजल्ट हो बहुत जल्दी आ सके, इसलिए उन्होंने निर्देश को जारी किया है। तो चलिए उसके बाद थोड़ा और जान लेते हैं उसके बारे में। तो आपका जो कॉपी चेक कहाँ होगा, ये हमारी, तो देखो यार, पहले आप बहुत से ज़िलों का आप लोग का एग्जाम का जो पेपर हुआ करता था, जैसे मान चलो आपको जबलपुर हो गया, फिर शहडोल, ये सब का जो कापी हो जाता था हमारा कहाँ, भोपाल, और भोपाल की कापी फिर जाता था ग्वालियर, फिर इंदौर साइड आप लोग का कापी जाता था। तो इस बार होगा कि बोर्ड परीक्षा के में जो छात्र के 2 OMR sheet जांचने के लिए आपको कहाँ भेजा जाएगा, भोपाल में आप लोग को कापी भेजी जाएगी। इसके अलावा जो हमारी जो कापियाँ जाँचने के लिए अन्य ज़िलों में जो भेजा जाया करता था वो नहीं भेजा जाएगा, ठीक। इतनी बात आपको समझ में आ गया। उसके इस वर्ष यानी कि इस साल इंदौर ज़िले में बोर्ड परीक्षा देने वाले जितने भी छात्र की जो कापियां हैं वो इंदौर में ही जांचा जाएगा, ठीक। तो I hope कि आप लोग की इतनी बातें आपको समझ में आ गई होगी।
तो यार आप लोग को जो एग्ज़ाम न्यू एग्ज़ाम पैटर्न है तो आप लोग को समझ में आ ही गया होगा कि हम लोग का एग्ज़ाम पैटर्न किस हिसाब से होगा, ठीक है ना। तो अच्छी तरीके से आप लोग को मेहनत करना है। तो यार आप लोग को इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा समझ में आ ही गया होगा कि आप लोग का एग्ज़ाम का जो न्यू पैटर्न हो किस तरह आपको रखा गया है। तो I hope कि इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा आपको समझने में ज़्यादा तकलीफ़ नहीं हुआ होगा, क्योंकि इसको आसान तरीके से इसको समझाने की कोशिश मैं किया हूँ। अगर इस वीडियो को काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आगे चल के अभी जो भी MP board के जो भी नोटिफिकेशन आएगा तो इस सबसे पहले इसी में आपको दिया जाएगा। तो जब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।